नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। सबसे पहले अगर हम देखते हैं यहाँ पे, तो आपकी जो हृदय की लकीर है इस प्रकार से आती हुई दिखाई दे रही है और इसमें एक चीज़ यहाँ पे निकलकर दिख रही है और विष्णु तिलक यहाँ पे स्पष्ट रूप से बनता हुआ दिखाई दे रहा है। निश्चित तौर पे आपके जो पंच तत्व हैं, जिन्हें हम पंचभूत कहते हैं, जिनसे शरीर बना हुआ है, फाइव एलिमेंट, ठीक है ना। आपके शरीर के जो आठों चक्र हैं, आपकी जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और जो पांच कर्म इंद्रियां हैं, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो आपके जो इष्ट देव हैं वो भगवान विष्णु स्वरूप नरसिंह भगवान हैं। और ये कह रहे हैं कि जितनी ज़्यादा आप उनकी शरणागति में जाएंगे उतनी ही आपके जीवन में दिव्यता की और आपके जीवन में भव्यता की प्राप्ति होगी। मानी बद्री नारायण भगवान का आपके ऊपर बड़ी कृपा है, ठीक है ना। अगर आप अपने जीवन काल में अच्छे कार्य करते हैं, अच्छी राह पर चलते हैं, तो आगे चलकर किसी भी काम में आपको अवश्य सफलता मिलेगी। और इसके अलावा जीवन में आपको जो है सहजता की प्राप्ति होगी और आपको हराना आपके विरोधियों के लिए संभव नहीं रहेगा। ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। खास करके यहाँ पे स्पष्ट रूप से ये बता रहा है कि कुछ ही समय बाद जैसे ही ये रेखा स्पष्ट रूप में उभरने बैठ जाएगी, आपकी करियर और धन की रेखा, तो ये रेखा बता रही है कि जैसे जैसे इस रेखा में विकास होगा, इस रेखा में विस्तार होगा, वैसे वैसे आपके जीवन में धन का मामला है, करियर का मामला है, उसमें पूरी तरह से स्टेबिलिटी आ जाएगी। अभी इसमें बहुत ज़्यादा कमी है और इस कमी की वजह से जीवन में संघर्ष बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। चाहे करियर का मामला हो, चाहे धन का मामला हो, बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आ रहे हैं। किसी को पैसे दे रहे हैं तो वो मना तो नहीं कर रहा है, लेकिन पैसे फंस रहे हैं।
किसी को बहुत अच्छा आप किसी की भलाई कर रहे हैं, लेकिन वहाँ से अपयश आपको मिल रहा है। जो आपकी क्वालिटी है, जो आपकी योग्यता है, उस तरह से आपको चीज़ों में निखार नहीं दिखाई दे रहा है, उभरती हुई चीज़ें नहीं दिखाई दे रही, बल्कि संघर्ष, उतार चढ़ाव भयंकर रूप में, कई बार अस्थिरता का सामना भी आपको करना पड़ रहा है। खास करके जो धन का मामला है और जो आपका करियर का मामला है। अब इसके लिए आप क्या करेंगे देखिएगा, जरा ध्यान से सुनिएगा, अगर कर सकते हैं तभी करिएगा और तभी आपको फायदा होगा, अन्यथा जो है जीवन में संघर्ष आ रहा है ये बढ़ेगा। रात्रि के समय का एक महालक्ष्मी का आपको उपाय करना है, तीन महीने तक लगातार, ठीक है ना। कैसे करना है मैं लिख करके दे दूँगा और समय एक ही रखना है, यकीन मानिएगा। लेकिन इसका प्रभाव अभी नहीं पड़ेगा, अभी आंशिक रूप में पड़ेगा उस उपाय को करने से। कम से कम आपको दो वर्ष के बाद, ठीक दो वर्ष के बाद जो है इसका प्रभाव जीवन में जबरदस्त रूप में पड़ेगा। क्या पड़ेगा देखिएगा, चाहे धन का मामला हो आपका, चाहे करियर का मामला है वो आपका, उसमें पूरी तरह से स्टेबिलिटी आ जाएगी, अस्थायित्व तो पूरी तरह से आ जाएगा और निश्चित रूप से आपका भाग्योदय की स्थिति भी ढाई वर्षों के अंदर बता रही है। दो वर्षों के बाद जब ढाई वर्ष की स्थिति आ जाएगी अभी से, तो आपका पूरा भाग्योदय दिखाई दे रहा है। ये करियर धन की रेखा आपको बता रही है कि आगे चलकर ढाई वर्षों के बाद आप देखेंगे तो प्रत्येक दिन आपके पास पैसा आने वाला है। कितना आएगा? आपके मस्तिष्क शक्ति और योग्यता के बराबर। अगर वाहन की प्राप्ति नहीं हुई है और अगर आप वाहन की प्राप्ति चाहते हैं तो ढाई वर्षों के बाद आपके पास वाहन होगा अपने कमाए हुए पैसों से। अगर आप लोगों का अपने मनपसंद जगह पे अपना घर की प्राप्ति नहीं कर पाए हो, घर का सुख नहीं मिल पाया हो, तो ढाई वर्ष में उसके लिए रास्ता बन जाएगा और आप अपना घर बनाना शुरू कर लेंगे और उसके बाद घर का सुख शानदार मिलने वाला है। स्पष्ट बता रही है। और ये रेखा मेरे पास बहुत सारे लोग हैं जो आज भी जो जब वो लोग शून्य पे थे, ठीक है ना, चपरासी वगैरह का काम करते थे प्राइवेट कंपनियों में, हमने तब कहा था आपका अपना व्यापार होगा और ऐसी स्थिति आएगी, तो वो हँसी मजाक उड़ाते थे। लेकिन आज वही लोग मेरे पास आके जो है माथा टेकते हैं।
ठीक है ना? तो आपकी हथेली में भी ये चीज़ बन रही है। घर का सुख नहीं, घर का सुख मिलेगा। ढाई वर्षों के बाद से आपको रास्ता शानदार रूप में मिलने बैठ जाएगा। वाहन का सुख नहीं है, वाहन का सुख मिलेगा। बहुत लंबे समय से अगर आप कोशिश कर रहे हैं व्यापार बढ़ाने की या व्यापार को स्थापित करने की और वो नहीं हो पा रहा है, तो ढाई वर्षों के बाद से आप निश्चित तौर पे अपना व्यापार खड़ा करने में सफलता की प्राप्ति होगी आपको। ये बात निश्चित तौर पे यहाँ पे दिखाई दे रही है। बहुत सुंदर हथेली है आपकी, बहुत अच्छी हथेली है आपकी। एक तो आपके जो इष्ट देव है भगवान विष्णु के स्वरूप, उनकी शरणागति जाना है और दूसरा आपको महालक्ष्मी का रात्रि का उपाय करना है। अब एक चीज देखिएगा आप अपने हाथ में, आपकी हथेली में एक जाल बन रहा है बहुत ज़्यादा स्थिति में, और जाल को सबसे ज़्यादा खराब माना जाता है और इसकी शुरुआत ये जड़ें जमा चुका है। ये आपका नज़र दोष है, आप पे जो है नज़र लग गई है, ये निश्चित है, चाहे आप विश्वास मानती हो या नहीं मानती हो, लेकिन आपके शरीर के अंदर नेगेटिव ऊर्जा प्रवेश कर चुकी है, नज़र दोष। और उसके कारण क्या हो रखा है कि सबसे पहला इसका जो प्रभाव है आपके मन पर, आपके मस्तिष्क पे पड़ रहा है। कई बार ये उलझन की स्थितियां देती है, जीवन में उलझन क्रिएट कर रही है, जीवन में कंफ्यूजन की स्थिति क्रिएट कर रही है, और जो आपकी निर्णय लेने की ताकत है वो धीरे धीरे क्षीण हो रही है, आप दुविधा में पड़ रही हैं। दूसरा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ रहा है, आर्थिक रूप से आप बीमार अवस्था में पहुंच रही हैं। तीसरा इसका प्रभाव आपके रिश्तों पर पड़ रहा है, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता और कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके आगे परिस्थितियां खड़ी हो रही हैं, आप चरम सुख का भोग नहीं कर पा रही हैं। चौथा इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ रहा है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, उसमें ये विकार देने की कोशिश कर रही है। और पांचवा और सबसे बड़ा जो इसका प्रभाव है, आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उस पर ज़बरदस्त रूप में पड़ रहा है, ठीक है ना। तो निश्चित रूप से इन पांच चीज़ों पे आपके जीवन में ज़बरदस्त प्रभाव ये दे रही है और ये नेगेटिव ऊर्जा है, नज़र दोष है, आपके शरीर के अंदर ये प्रवेश कर गई है।
अब अगर आप इग्नोर करेंगे चीज़ों को तो ये ढाई वर्षों तक प्रभाव देगा। तो भी अगर आप जो है इग्नोर करेंगे, ये पाँच वर्षों तक प्रभाव बढ़ाएगा। तो भी अगर आप जो है और इग्नोर करेंगे, फिर साढ़े सात वर्षों तक, और फिर आपके पूरे जीवन को अपने आगोश में ले लेगा। इससे बचने के लिए सबसे सुंदर उपाय है वनस्पति स्नान। मैं लिख के दे रहा हूँ, प्रॉपर तरीके से वनस्पति स्नान कर लीजिएगा, उसकी एक प्रक्रिया होती है, उसको कर लीजिएगा। दूसरा दे रहा हूं मैं एक प्रकार का प्राणायाम, एक प्रकार का योगा, एक प्रकार की मेडिटेशन, एक बुद्धि से परे की भक्ति। इस प्राणायाम को ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूं, जरूर करिएगा। अगर आप इन चीजों को करते हैं तो निश्चित तौर पे आपको आश्चर्यजनक रूप से इसके फायदे दिखाई देंगे। तो इन दो चीजों को आपने ठीक करना है, इस नेगेटिव ऊर्जा को और अपने करियर और धन की लकीर को, ठीक है ना। हाथ की लकीरें कुंडली से भी ज्यादा प्रभावशीलता दिखाती हैं, ये जीवन में एक्यूरेट चीजों को दिखाती हैं, ठीक है ना। ये आपके पंच तत्वों से जुड़ी हुई है, इस बात का ध्यान रखना। आपके शरीर के जो आठों चक्र है उनसे जुड़ी हुई है। आपके जीवन का जो क्या है, पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, आपकी जो पंच कर्म इंद्रियां हैं उनसे जुड़ी हुई है। ये आपके मन से जुड़ी हुई है, आपके शरीर का अंग है। तो ये आपके बारे में सबसे एक्यूरेट चीजें बताती हैं, ठीक। ये दो मुख्य चीजें हैं, इसके अलावा कोई ऐसी चीज नहीं है कि जो कुछ अलग हो। ये उंगली कहीं ना कहीं हल्के रूप में झुकी हुई है इस उंगली की तरफ। निश्चित तौर पे धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना बढ़ेगी। और आपके अंदर जो दया है, जो करुणा है, वो चीज हमेशा विद्यमान रहेगी। आपके एक शानदार व्यक्तित्व को कभी भी जो है निष्ठुरता और क्रूरता नहीं छू पाएगी। और जो आपके अंदर ये धर्म कर्म की भावना है ना, जो दया की भावना है ना, आप अपने आगे की पीढ़ी को भी इसको ट्रांसफर करेंगे। और गुरु की जो कृपा होती है वो आपके जीवन में बनी रहेगी और आपके आगे के वंश के लिए भी बनी रहेगी। ये बहुत अच्छी चीज है निश्चित तौर पे। लेकिन आपकी जो मिडिल फिंगर है ये कहीं ना कहीं जो है झुक रही है इसकी तरफ। जीवन में बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी। और चाहे आप लाख पूजा करो, यज्ञ करो, हवन करो, अंगूठी पहनो, मालाएं धारण करो, तंत्र करो, मंत्र करो, कुछ भी करो, ये चीज़ जीवन से नहीं हटेगी। ये कुदरती है और शनि के कारण है, ठीक है ना। आप बहुत ज़्यादा सफलता तो पा सकती हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद। यहाँ पे शनि में एक कमी है, ये देखो यहाँ पे एक पोरवा एक्स्ट्रा है, चार पोरवे बन रहे हैं या पांच पोरवे बन रहे हैं आपकी हथेली में, ठीक है ना, वो भी शनि वाले पे। इसे अच्छा नहीं माना जाता है। ये क्या चीज़ों, काम बनते बनते ऐसे लोगों के बिगड़ जाते हैं। बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं व्यक्ति, जिस काम के लिए एक दिन लगता है ऐसे लोगों को दस दिनों तक भागना पड़ता है। कार्यों में विलंबता आती है। यश जो मिलना चाहिए जीवन में, उस यश में अपयश की प्राप्ति होने बैठ जाती है, ठीक है ना। तो इसके लिए कुछ नहीं करना है आपने, क्या करना है, दिव्य योग ध्यान क्रिया, दिव्य सूर्य क्रिया और नेगेटिव ऊर्जा का प्रभाव खत्म करने के लिए जो है एक जिसको वनस्पति स्नान, ठीक है। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ, इसका झुकाव अच्छा माना जाता है। जीवन में यश पाने की चाह रहेगी, नेम फेम पाने की चाह रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार पाने की चाह बनी रहेगी। यहाँ पे दोनों उंगलियां बराबर हैं और दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। धन और यश की भूख है। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत ज़रूरी हो गया है और जीवन का मात्र लक्ष्य भी अभी यही दिखाई दे रहा है, ये आपकी हथेली कह रही है। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। धन कमाने की ललक जबरदस्त रहेगी, लेकिन ये इसके पहले पौरवे तक नहीं पहुंच पा रही है। मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी कमी दिखाई दे रही है। यहाँ तक नाखून बढ़ाएं तो ये नेचुरल रूप से इन कमियों को दूर करेगा। तो नाखून बढ़ाने में कोई समस्या नहीं है, आप जरूर बढ़ाएंगे। एक बात और कहूँगा मैं, जिसकी भी व्यक्ति की उंगलियां इस प्रकार से सुंदर हो, लंबी दिखाई दे रही हो, अंदर से थोड़ा नुकीलापन दिखाई दे रहा हो और खूबसूरत दिखाई दे रही हो, नहीं इनकी रंगत अच्छी हो, तो इस रेखा के शानदार स्थिति में आने पर ऐसा व्यक्ति धन धान्य से, ऐश्वर्य से पूर्ण होता है। ऐसे लोग धनाढ्य होते हैं। ऐसे लोगों के अंदर लक्ष्मी वास करती है। ऐसे लोग ज़्यादातर आपके बहुत बड़े उद्योगपति, बिजनेसमैन होते हैं और नौकरी कर रहे होते हैं तो बड़े-बड़े पदों पे रहते हैं, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो। ये लोग बड़े भाग्यवान होते हैं।
और ये लोग अपने तर्क को एक शानदार तरीके से रख पाते हैं। कम्युनिकेशन स्किल्स के दम पे ऐसे लोग सफल होते हैं। लेकिन आपकी हथेली में नेगेटिव ऊर्जा है, जिसके कारण कोई भी चीज़ अच्छी नहीं हो पा रही है। कुंडली में भी अच्छे योग हैं, हथेली में भी अच्छे योग हैं, लेकिन उन योगों का जरा सा भी फायदा नहीं मिल पा रहा है। क्यों नहीं मिल पा रहा है? नज़र लगी हुई है और ज़बरदस्त लगी है। इसको ठीक कैसे करने हैं? वनस्पति स्नान करके, दिव्य योग ध्यान, दिव्य सूर्य क्रिया करके। और करियर और धन के मामले में सफल कैसे होना, स्टेबिलिटी कैसे पानी है? महालक्ष्मी की उपासना करने पर, जो मैं दूँगा आपको, ठीक है। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व दिखाई दे रहा है। भावुकता बहुत अच्छी है, ठीक है ना, और ये हमेशा बनी रहेगी, दया और करुणा का भाव। यहाँ पे रेखाएँ मजबूत हो रही है, लेकिन अभी इन रेखाओं को डिस्टरबेंस भी दे रही है, छोटी-छोटी रेखाएँ। तो अभी कम से कम एक से डेढ़ साल तक कोई ना कोई चिंता भी बनी रहेगी, जीवन में संघर्ष भी बना रहेगा, ये स्पष्ट दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन उसके बाद चीजें ठीक हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये इस प्रकार से है, ये इस प्रकार से दिखाई दे रहा है और ये इस प्रकार से है। मनी बौद्धिक स्तर तो बहुत अच्छा है, विवेकवान व्यक्तित्व है, नॉलेज भी शानदार रहेगी। लेकिन ऐसी परिस्थितियाँ आ रही हैं कि कोई काम एक बार शुरू तो कर लेते हैं, लेकिन परिस्थितिवश बीच में ही छोड़ सकते हैं। प्रारंभ से अंत तक एकाग्रचित होकर काम करने की जो ताकत है उसमें जो है परिस्थितियाँ सामने आ रही हैं, तो दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। जीवन की रेखा इस प्रकार से जा रही है और इस जीवन की रेखा में इस प्रकार से चीजें बनती हुई दिखाई दे रही है। एक तो ये केतु से प्रभावित हो रही है, इसका मतलब है जन्म स्थान से दूर ज़्यादा उन्नति है, जन्म स्थान में रहकर ज़्यादा उन्नति नहीं दिखाई दे रही है। दूसरी बात, ऐसे लोगों का मैंने देखा है चालीसवें वर्ष तक कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव रहता है, कहीं ना कहीं जो है जिसको हम कहते हैं कि और स्थिरता कभी-कभी आ जाती है और जो स्टेबिलिटी होनी चाहिए उसमें थोड़ी कमी रहती है। इन सब चीज़ों को ठीक करने के लिए उपाय दे रहा हूँ। शुक्र का पर्वत बहुत शानदार है और देखिएगा ऐसा शुक्र का पर्वत अगर किसी का हो तो सबसे पहले ये जो है व्यक्ति के अंदर एक चीज देता है। ऐसे लोग अपने को मेंटेन रखते हैं, अपनी पर्सनैलिटी पे बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं।
ऐसे लोगों को सजने और संवरने का बहुत ज़्यादा जो है क्रेज रहता है और नई चीज़ों के प्रति ऐसे लोगों का रुझान रहता है, चाहे नई प्रकार का फैशन हो, नई प्रकार के शानदार कपड़े हों, ब्रांडेड जिसको कहते हैं, क्योंकि शुक्र ब्रांड को देखता है, खूबसूरती को बढ़ाता है। ऐसे लोगों का ऐसा व्यक्तित्व रहता है, ऐसा चेहरा रहता है कि लोग उसकी तरफ आकर्षित हों, ठीक है ना। और ऐसे लोग भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ भी बहुत ज़्यादा आकर्षित होते हैं, चाहे लग्जरी जीवन है या अल्ट्रा लग्जरी जीवन है। और ऐसे लोग खूबसूरत रहते हैं, तेजस्वी रहते हैं, तेजोमय अवस्था में रहते हैं। ऐसे लोगों का चेहरा भी बहुत सुंदर होता है, सुंदरता है, आकर्षण है, आपके अंदर ये विद्यमान रखेगा, हर परिस्थिति को झेलने की ताकत रखेगा, ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है। लेकिन अभी अगर देखें तो इसमें जाल है, मानी किसी चीज को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, चिंताएं भी कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी अभाव की स्थिति दिखाई दे रही है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी क्या है, सुख की जो अनुभूति होनी चाहिए थी उसमें हल्की कमी दिखाई दे रही है। ये रेखा बहुत अच्छी है, आगे चलकर दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलेगा, प्रॉपर्टी का लाभ मिलेगा। निम्न मंगल और उच्च मंगल बहुत अच्छे हैं, तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। बृहस्पति का पर्वत शनि की तरफ झुका हुआ है। निश्चित तौर पे परिवार को लेके थोड़ी सी चिंताएँ दिखाई दे रही है। ये थोड़ा सा यहाँ पे हथेली में साधारण अवस्था में बैठ गए हैं। इस अवस्था में ये आपके अंदर थोड़ी सी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, फिर भी हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी। आर्थिक पक्ष अब इससे नीचे नहीं जाएगा, यश प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह बनी रहेगी। कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ होने बैठ जाती हैं या कुछ ना कुछ ऐसी वजहें आ जाती हैं जो तनाव की स्थिति दे। सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, सूर्य आपका खराब है और मैंने कई वीडियो में सूर्य के बारे में बताया है तो इसलिए ज़्यादा नहीं बताऊंगा, लेकिन सूर्य क्रिया जरूर करें। छोटा काम भी करेंगे, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी। हरी सब्जी है, हरे फल है, हरी दालें हैं, इसका ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें, इससे वाणी की शुद्धता भी रहेगी और कहीं ना कहीं जो है लग्जरी जीवन जीने में ये मदद करेगा।
चंद्रमा अच्छी स्थिति पे आ रहा है, ये बहुत सुंदर है। आगे चलकर इसका बहुत अच्छा लाभ मिलने वाला है। एक तो मानसिक रूप से आप बहुत ज़्यादा मजबूत स्थिति में आएंगे। एकाएक कुछ ऐसा घटित हो रहा है जीवन में, खासकर एक डेढ़ साल के बाद, कि आपका कॉन्फिडेंस एकाएक बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। शरीर में इसकी वजह से किसी प्रकार की कोई परेशानी अगर रही भी, लेकिन इसकी वजह से मन मजबूत रहेगा। चंद्रमा जितना आपका शानदार, जितना खूबसूरत, जितना अच्छा रहेगा, पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ठीक रहेगा और शरीर का हार्मोनल सिस्टम भी आगे चलकर बढ़िया होता हुआ दिखाई दे रहा है। आपके अंदर क्रिएटिविटी आ रही है, आप क्रिएटिव रहेंगे। चंद्रमा आपका शानदार है, माँ होंगी तो माँ का सुख भी आपको मिलेगा। चंद्रमा आपकी हथेली में बेहतरीन स्थिति में आ रहा है, अच्छी चीजें दे रहा है, सकारात्मक सोच बढ़ेगी, छल कपट से आप दूर रहेंगी और तन से भी खूबसूरत रहेंगी, मन से भी सुंदर रहेंगी। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है, उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूं। आप करने की कोशिश करें, निश्चित तौर पे आपको बहुत अच्छा फायदा होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।